नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम पाँच मिनट में घर बैठे-बैठे SBI YONO app को एक्टिवेट कर सकते हैं, यानी कैसे हम पाँच मिनट में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन पर खुद को रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाकर SBI YONO app लिखकर एंटर करना होगा और यहां से आपको एसबीआई की योनो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट ओपन होने के बाद जो भी आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से एटीएम कार्ड मिलता है, हमें सबसे पहला काम यही करना होता है कि उस एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करना होता है। एटीएम कार्ड का पिन जनरेट करने के बाद आपको दूसरा काम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन को एक्टिवेट करना होता है और एट द एंड आपको एसबीआई की इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना होता है। इन सारी चीजों के ऊपर एक एक करके हमने वीडियो बनाई हुई है। इन सारी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा ताकि आपका पूरा प्रोसेस आसानी के साथ कंप्लीट हो जाए। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम एसबीआई की योनो एप्लीकेशन को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद वो कुछ बेसिक परमिशंस मांगेगा, आपको अलाउ करना है। अब यहां पर जो भी मोबाइल नंबर आपका बैंक के साथ रजिस्टर है वो सिम आपको सेलेक्ट करनी है, अलाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर ये कुछ वेटिंग टाइम ले रहा है, ये चेक करने के लिए कि जो भी मोबाइल नंबर आपका बैंक के साथ रजिस्टर है वो आपके फोन में है या नहीं। ये चेक करने के बाद ये आपको नेक्स्ट पेज पर ले आएगा। अब इस पेज पर नीचे आपको प्रोसीड का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस प्रोसीड के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये आपको नेक्स्ट पेज पर ले आएगा। यहां पे हमारे पास दो ऑप्शन है, हम यहां पर register for YONO with my ATM card का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और इसी का यूज करके हम SBI YONO एप्लीकेशन को एक्टिवेट करेंगे। अब यहां पर सबसे पहले आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है और सेकंड सेक्शन में आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, यानी आपको अपना अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है नेक्स्ट का, इस नेक्स्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल फोन पर एक ओटीपी बैंक की तरफ से भेजा जाएगा। ये वेरिफिकेशन के लिए ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर भेजा गया है। ये ओटीपी आपको यहां पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर यह पूछ रहा है कि सेलेक्ट ट्रांजैक्शन राइट्स, यानी आप अपने अकाउंट को कैसा रखना चाहते हैं। तो इसमें हमें सबसे लास्ट में फुल के ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है। इसका मतलब यह है कि आप हर प्रकार की ट्रांजैक्शन को अलाउ कर रहे हैं, यानी फुल का ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फुल के ऑप्शन से आप हर प्रकार की ट्रांजैक्शन कर पाएंगे, तो इसीलिए हमें यहां पर फुल का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अब इस नेक्स्ट पेज पर ये एटीएम कार्ड की डिटेल मांग रहा है, यानी आपका जो भी लास्ट छह अक्षर है एटीएम कार्ड के, यानी आपको अपना एटीएम कार्ड नंबर उठाना है, उसके लास्ट के जो भी छह अंक हैं वो आपको यहां पर एंटर करने हैं। उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
उसके बाद ये बोल रहा है कि जो भी आपने एटीएम कार्ड का पिन सेट किया है वो चार अंकों का पिन यहां पर एंटर करना है। एटीएम पिन एंटर करने के बाद नीचे आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर यह बोल रहा है कि आप अपनी इंटरनेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड भी यहीं से ही सेट कर लीजिए। तो हमें यहां पे यूजर नेम सेट करना है। ध्यान देने की बात यह है कि यूजर नेम में केवल अल्फाबेट्स और नंबर ही होने चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर्स आप नहीं डाल सकते, यानी आप नंबर्स और अल्फाबेट्स ही यूज कर सकते हैं। अल्फाबेट्स चाहे कैपिटल या स्मॉल हो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप केवल अल्फाबेट्स और नंबर से ही यूजर नेम बना सकते हैं। यूजर नेम बनाने के बाद नीचे आपको अपना पासवर्ड सेट करना है, री एंटर करना है अपना पासवर्ड। पासवर्ड सेट करने के बाद नीचे आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पे सक्सेसफुली यूजर नेम और पासवर्ड सेट हो चुका है। अब हमें एमपिन सेट करना है, तो नीचे हमें सेट एमपिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ये एमपिन हमारी मोबाइल बैंकिंग का एक पिन होगा। यहां पर कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, इसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहां पर यह बोल रहा है कि आप अपना एमपिन सेट कर लीजिए। अब आपको छह अंकों का एक एमपिन सेट करना है। एमपिन सेट करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ये एमपिन आपका एक तरह से लॉगिन पासवर्ड होगा जब भी आप SBI YONO app पर लॉगिन करेंगे, यानी जब भी आप ऐप को लॉगिन करेंगे ये आपका एज अ पासवर्ड ही काम करेगा। तो हमें यहाँ पे अपना एमपिन सेट करना है, एमपिन डालना है, नीचे री एंटर एमपिन करना है। उसके बाद एट द एंड हमें यहाँ पर नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर दोबारा से आपके मोबाइल फोन पर एक ओटीपी भेजा गया है, वो ओटीपी आपको यहां पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहां पर सक्सेसफुली आप रजिस्टर हो चुके हैं योनो एप्लीकेशन के ऊपर। अब यहां पर दोबारा आपको मेन इंटरफेस पर यह ले जाएगा। यहां पर हमारे पास तीन ऑप्शंस गिवन है। सबसे पहला ऑप्शन है लॉगिन का, तो इस लॉगिन के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये हमसे हमारा एमपिन पूछ रहा है, यानी जो भी छह अंकों का पासवर्ड हमने सेट किया था वही एमपिन हमें यहां पर एंटर करना है। एमपिन एंटर करने के बाद ये ऑटोमेटिकली यहां पर लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद ये SBI YONO app के मेन इंटरफेस पर हमें ले जाएगा। यहां पर सबसे पहले हमें नीचे नेक्स्ट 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 के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहां पर SBI YONO app का मेन इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहां से आप हर प्रकार की ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, चाहे किसी को पैसा भेजना हो या अपने अकाउंट का बैलेंस चेक करना हो, IMPS, NEFT, RTGS, हर प्रकार की फैसिलिटीज आपको यहां पर मिलती है। अगर आपको डायरेक्ट अपना बैलेंस चेक करना है तो सेकंड ऑप्शन पे आप क्लिक कर सकते हैं। यहां पर भी आपसे आपका एमपिन पूछा जाएगा। एमपिन एंटर करने के बाद डायरेक्ट ये आपको आपका बैलेंस शो कर देगा। इन सब के अलावा इस वीडियो को कंप्लीट होने के बाद आपको अगली वीडियो में कैसे इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना है उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा।
यहाँ पर ये आपकी yono app activate हो चुकी है। इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यही करना है कि इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट करना है, यानी आपका एटीएम कार्ड का पिन एक्टिवेट हो चुका है, SBI YONO application activate हो जाएगी और एट द एंड फाइनली आप एसबीआई की इंटरनेट बैंकिंग को एक्टिवेट कर लीजिए, आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। I hope SBI YONO application को कैसे एक्टिवेट करना है ये सब कुछ आपको समझ आ गया है। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.